नमस्कार। महाराष्ट्र की राजनीति में एक तरफ एनसीपी प्रमुख शरद पवार और शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray की चालाकबाजियों की वजह से एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन पर कांग्रेस का संकट मंडरा रहा है, तो दूसरी तरफ पीएमसी बैंक घोटाले में ईडी की जांच के दौरान संजय राउत को गिरफ्तारी का डर भी सताने लगा है। पैंसठ सौ करोड़ रुपए के पीएमसी बैंक घोटाले में अब बैंक डायरेक्टर की संपत्ति को भी जब्त किया जाएगा। एचडीआईएल कंपनी के मालिक राकेश वधावन के दो विमान, एक याट, सत्रह लग्जरी कारें अब ईडी नीलाम करेगी। ये राकेश वधावन वही है जो कोरोना काल के दौरान लॉकडाउन में भी पिकनिक मनाने जाते हैं। Uddhav Thackeray और एनसीपी प्रमुख शरद पवार के नज़दीकी होने की वजह से उद्धव सरकार लॉकडाउन में भी इनको पिकनिक मनाने की परमिशन दे देती है। ये राकेश वधावन और उनका परिवार है जो एचडीआईएल कंपनी का मालिक है। अब इनकी खेर नहीं है। और इसी पैंसठ सौ करोड़ रुपए के पीएमसी बैंक घोटाले की हेरफेर में वर्षा राउत का नाम, जो संजय राउत की पत्नी है, पिचपन लाख रुपए के घोटाले से जुड़ा हुआ है। बैंक बजट की क्षमता का तिहत्तर परसेंट लोन सिर्फ एक ही कंपनी एचडीआईएल को फर्जी खाते खोल करके दिया गया था और ये एचडीआईएल राकेश वधावन की कंपनी है। ये राशि तिहत्तर परसेंट है वो पैंसठ सौ करोड़ रुपए के बनती है। पीएमसी बैंक घोटाले का टोटल बजट लगभग आठ हजार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए के लगभग था, जिसका पैंसठ सौ करोड़ रुपए अकेले एचडीआईएल को फर्जी खाते खोल करके लोन दिया जाता है। और अब ईडी इसकी नीलामी करने जा रही है। सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस नीलामी में आवेदन करने की अंतिम तारीख रखी गई है। अगर आप भी इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं तो सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक नीलामी में आप अपना आवेदन कर सकते हैं। और इसकी नीलामी होगी बीस जन बीस फरवरी को। इनकी जो कारें वगैरह है या अन्य जो माल है वो सारा का सारा बीस फरवरी को नीलाम होगा। हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार ईडी द्वारा इतनी बड़ी नीलामी की जा रही है। अब आप Modi विरोध को भली भांति समझ गए होंगे कि पीएम गद्दी पर Modi कुछ घोटालेबाजों को क्यों नहीं अच्छा लग रहा है। यानी कि Modi सरकार के आने के बाद में ही इस तरह की ईडी द्वारा इतनी बड़ी कार्रवाई होना, और यही कारण है कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी का विरोध इन लोगों ने बढ़वाना शुरू कर दिया है। कुछ घोटालेबाज लोगों की वजह से Modi विरोध देश में बढ़ता जा रहा है। लेकिन आप खुद समझ गए होंगे कि देश में पहली बार ईडी द्वारा इतनी बड़ी नीलामी की जा रही है। इसके अलावा नीरव Modi की संपत्ति देश विदेश में नीलाम की जा रही है और बैंक घोटाले की राशि को रिकवर किया जा रहा है।
आरबीआई और ईडी द्वारा बड़े एक्शन लिए जा रहे हैं। नीरव Modi की पंद्रह हजार करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी सील की हुई है सरकार की। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि यही कारण है कि कुछ घोटालेबाजों को Modi अच्छा क्यों नहीं लगता। संजय राउत की पत्नी एक टीचर है और 2014-15 में इनकी सालाना इनकम 13 लाख रुपए के लगभग थी, लेकिन 55 लाख रुपए की उधारी उनके द्वारा कैसे दी गई इसकी ईडी जांच कर रही है। इसको लेकर के 3 सम्मन भी वर्षा राउत को भेजे जा चुके हैं, लेकिन वो अभी भी ईडी के सामने पेश नहीं हुई है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि गिरफ्तारी के डर से संजय राउत ने बौखलाहट दिखाई और Modi सरकार पर बरसना शुरू कर दिया। यहां तक कि ईडी का जो ऑफिस है महाराष्ट्र में, वहां पर शिव सैनिकों को भेज करके बीजेपी के ऑफिस होने का जो एक तरह से पोस्टर भी चिपका दिया था। संजय राउत की ये बौखलाहट साफ संकेत कर रही है कि संजय राउत को गिरफ्तारी का डर सताने लगा है। दूसरी तरफ महाविकास आघाड़ी गठबंधन में जो कांग्रेस ने बवाल मचाया है वो वाकई काबिले तारीफ है। कांग्रेस की तरफ से अब एनसीपी प्रमुख शरद पवार और शिवसेना को तगड़ा झटका दे दिया गया है और यही कारण रहा कि पहले संजय राउत ने महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार गिराने का आरोप बीजेपी पर मढ़ा और कल फिर से एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने भी बीजेपी पर आरोप लगाया कि सत्ता में बैठी, यानी कि केंद्र की सत्ता में बैठी सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी अब महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार गिराने की कोशिश कर रही है। लेकिन पिछले 2 हफ्ते से ज्यादा समय में महाविकास आघाड़ी गठबंधन के घमासान में कहीं भी इस तरह का बयान नहीं आया कि भारतीय जनता पार्टी महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार गिराने की कोशिश कर रही है। लेकिन उसके बावजूद भी बीजेपी पर आरोप अब एनसीपी प्रमुख शरद पवार और शिवसेना नेता संजय राउत की तरफ से लगाया जाना शुरू हो चुका है। यानी कि कहीं ना कहीं कांग्रेस आला कमान sonia gandhi का कोई बड़ा फरमान या तो कहीं ना कहीं मिल चुका होगा uddhav thackray को, या फिर राहुल गांधी जैसे इटली से वापस लौटेंगे, आगे आने वाले समय में कांग्रेस है वो राहुल गांधी की ताजपोशी करने जा रही है। और अब राहुल गांधी के हाथ में कमान आने के बाद में राहुल गांधी ग्रुप के जो नेता कहीं ना कहीं शिवसेना और एनसीपी के साथ गठबंधन करने से नाराज चल रहे हैं, उनकी तरफ से कोई बड़ा फैसला लिया जाएगा। राहुल गांधी तो पहले भी वीर सावरकर के मुद्दे को लेकर के, नाथूराम गोडसे के मुद्दे को लेकर के भी कहते रहे हैं, शिवसेना को अड़काते रहे हैं। लेकिन अब जिस तरह से महाविकास आघाड़ी गठबंधन में कांग्रेसी नेताओं की तरफ से जो चिट्ठी लिख करके सोनिया गांधी को शिकायत की गई है, उससे यह साफ हो चुका है कि कांग्रेस अब महाविकास आघाड़ी गठबंधन में नहीं रहेगी और इसको लेकर के कोई ना कोई फैसला जरूर महाविकास आघाड़ी गठबंधन में उद्धव सरकार को सुनाया गया होगा और तभी उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर आरोप मढ़ने शुरू किए हैं। बीजेपी ने 2-4 महीने के अंदर सरकार बनाने का दावा जरूर किया था, लेकिन उन्होंने महाविकास आघाड़ी गठबंधन में सेंधमारी कर, करने की नहीं बल्कि महाविकास आघाड़ी गठबंधन में आपसी फूट की वजह से भारतीय जनता पार्टी में नेताओं के शामिल होने की आशंका को लेकर के उन्होंने 2-3 महीने के भीतर सरकार बनाने का दावा किया था।
लेकिन अब आपसी फूट जो महाविकास आघाड़ी गठबंधन में देखी गई है उसका फायदा बीजेपी जरूर उठाएगी, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। और कांग्रेसी नेता यदि सोनिया गांधी, राहुल गांधी की तरफ से इस तरह का महाविकास आघाड़ी गठबंधन से बाहर निकलने वाला फैसला नहीं लिया जाता है तो कांग्रेस के कई नाराज नेता अशोक चव्हाण, संजय निरुपम, मिलिंद देवड़ा, ये निश्चित है कि कांग्रेस को फिर छोड़ देंगे। और वैसे भी महाराष्ट्र के अंदर अब कांग्रेस चार नंबर की पार्टी बन चुकी है। सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी, उसके बाद में एनसीपी और शिवसेना है और चौथे नंबर पर कांग्रेस पहुंच चुकी है। और एनसीपी प्रमुख शरद पवार इस बात को भली भांति जानते थे कि कांग्रेस महाविकास आघाड़ी गठबंधन में ज़्यादा लंबा सफर तय नहीं करेगी और कहीं ना कहीं शरद पवार ने रणनीति बना करके संजय राउत की तरफ से जो इस तरह की बयानबाजी करवाई, सोनिया गांधी पर सवाल खड़े करवाए गए, शरद पवार को यूपीए अध्यक्ष की गद्दी पर बैठाने की आवाज़ उठाई गई, इस तरह की मुहिम चलाई गई, ये सारे मुद्दे कहीं ना कहीं शरद पवार की तरफ से ही तैयार किए गए थे। जिस तरह से रिमोट कंट्रोल सरकार के समय मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री गद्दी पर जरूर बैठे थे, लेकिन उनकी पूरी की पूरी रिमोट है वो सोनिया गांधी के हाथ में थी। उसी तरह से एनसीपी, कांग्रेस, शिवसेना तीनों पार्टियां महाराष्ट्र के महाविकास आघाड़ी गठबंधन में बैठ करके सत्ता का भोग जरूर ले रही हैं, लेकिन इसका पूरा का पूरा कंट्रोल है वो एनसीपी प्रमुख शरद पवार के हाथ में है। शरद पवार अपने हिसाब से इसको चला रहे हैं। और अब जिस तरह से कांग्रेस के नेताओं ने चिट्ठी में साफ लिखा है कि एनसीपी कांग्रेस को दीमक की तरह कमजोर कर रही है, इसका कहीं ना कहीं सोनिया गांधी पर पूरा प्रभाव पड़ेगा और आने वाले समय में कांग्रेस आला कमान, चाहे वो राहुल गांधी हो चाहे वो सोनिया गांधी हो, उनकी तरफ से कोई ना कोई बड़ा फैसला महाविकास आघाड़ी गठबंधन की उद्धव सरकार से बाहर निकलने का लिया जाएगा। फिलहाल uddhav thackray की सीएम कुर्सी को लेकर के कांग्रेस आला कमान किस तरह का फैसला ले सकती है, क्या राहुल गांधी इटली से वापसी के बाद में महाविकास आघाड़ी गठबंधन से बाहर निकलने का फरमान सुनाएंगे, इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, सब्सक्राइब के पास वाला बेल आइकन भी दबा लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो अगली अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।